kala Utsav आज कंक्लूड होने जा रही है, तो किस तरह के प्रोग्रेस हमारे बच्चों में देखने को मिल रहे हैं और आगे किस तरह के अपॉर्चुनिटीज़ बच्चों को मिल सकते हैं?
देखिए, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद नेशनल लेवल पे हमारा पार्टिसिपेशन जो है बहुत वो बहुत बढ़ गया है। चाहे पेंटिंग कंपटीशन हो, क्विज़ कंपटीशन हो, चाहे आप साइंस एग्जीबिशन, अभी रिसेंटली हमारी बच्ची ने जो ससपोल में थी उन्होंने जीता है नेशनल अवार्ड, और kala Utsav। अब हमारा पार्टिसिपेशन जो है बहुत ज़्यादा हमें करने को मिल रहा है। जैसे सीसी साहब पहले बता रहे थे कि पहले हमें नेशनल लेवल तक जाने के लिए बहुत जे एंड के में बहुत कंपटीशन होता था। हमारे पास बाईस डिस्ट्रिक्ट्स में हमें कॉम्पीट होके फिर फाइनली हमें नेशनल लेवल पे अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिलता था। अब यूटी बनने के बाद डायरेक्टली हमारे बच्चे जो हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं स्पोर्ट्स में और बाकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हर जगह पे हम नेशनल लेवल पे अब हमारा रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छा हुआ है। तो बहुत खुशी की बात है कि हमारे बच्चे ना सिर्फ पार्टिसिपेट कर रहे हैं बल्कि अवार्ड भी जीत के आ रहे हैं, क्योंकि हमारा जो कल्चर है ख़ासकर kala Utsav में, क्योंकि हमारा कल्चर जो हमारा रहन सहन, डांस फॉर्म्स, हमारा जो ड्रेस है वो बहुत यूनिक है और इंडिया में कहीं नहीं है। और ट्राइबल एरियाज़ में जनरली ये देखा गया है कि जो जो ट्रेडिशन होता है, आर्ट एंड कल्चर और बाकी डांस फॉर्म्स और बाकी चीज़ों का, वो बहुत रिच होता है। उसको हाईलाइट करने का मौका अब यूटी बनने के बाद हमें, मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा मैनीफोल्ड ये बढ़ गया है। तो हमारे बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं और अवार्ड भी ला रहे हैं। बहुत बहुत खुशी की बात है यूटी लद्दाख के लिए।
सर, अभी विंटर शुरू हो रहे हैं तो विंटर वेकेशन का मांग भी आप प्राइवेट और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में जो है रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जल्द से जल्द विंटर वेकेशन हो, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं?
जी, विंटर वेकेशन का हम क्योंकि दोनों डिस्ट्रिक्ट को ये अपना डिसाइड करना होता है, हम दोनों डिप्टी कमिश्नर्स के साथ बैठेंगे फाइनली, क्योंकि ये जो ऑर्डर है आता है छुट्टियों का वो office of the deputy commissioners आता है। तो हालांकि कल हमारी जो एक मीटिंग हुई सीईसी लेह के साथ, लेह के साथ, जिसमें हमारे डिप्टी चेयरमैन भी थे जो एजुकेशन का पोर्टफोलियो होल्ड करते हैं, तो कंसेंसस यही बन के आया है कि एलिमेंट्री लेवल जो एट्थ क्लास तक है वो नवंबर एंडिंग तक उनका छुट्टी हो जाए, और जो बड़े बच्चे हैं क्योंकि उनका थोड़ा सा सिलेबस का भी इशू होता है, क्योंकि उनका आगे बोर्ड एग्ज़ाम भी फेस करना होता है, तो उनमें हम थोड़ा सा हमें देख के डिपेंडिंग ऑन the weather ये किया है। ऑल्दो इसका जो फाइनल डिसीजन है वो रिटन में वो डीसीज ऑफिस से होगा। हमारा लेह में ये कल मीटिंग में ये हुआ था, ये कभी भी आ सकता है ये जो जो ऑर्डर है। करगिल में अभी हमें डीसीज के साथ और काउंसिल्स के साथ बैठ के डिसाइड करना पड़ेगा। होपफुली कर, करगिल में भी जनरली जो है लेह और करगिल दोनों में एक ही डिसीजन देखने को मिलेगा, हमारी यही उम्मीद है।
सर, अभी ट्रांसफ़र पॉलिसी को देखा जाए तो कितना अभी सिस्टमाइज हो चुका है लद्दाख?
ट्रांसफ़र पॉलिसी एक बहुत मतलब काफ़ी टाइम से एक इशू रहा है। तो एक अभी हमने रिसेंटली जो यूटी लद्दाख डे पे एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है, जो ऑनरेबल एलजी साहब ने लॉन्च किया था, तो जो एक ईआरपी सॉफ्टवेयर है, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का पूरा एक होलिस्टिक मैनेजमेंट वाला सॉफ्टवेयर है। उसमें हमारे टीचर्स से लेके बच्चों के परफॉर्मेंस से लेके स्कूल के परफॉर्मेंस से लेके सब में उसमें एक डेटा ड्रिवन हमें एक मिलेगा। आ, हम आ, उस जो ट्रांसफ़र पॉलिसी है उसमें हम होपफुल हैं कि वो हम ट्रांसफ़र पॉलिसी भी उसमें ले आए ताकि ट्रांसपेरेंट हो जाए। फॉर एग्जांपल ट्रांसफ़र जो उसमें मॉड्यूल है, ट्रांसफ़र मॉड्यूल, उसमें टीचर्स का नाम होगा और कहाँ उनका हिस्ट्री ऑफ पोस्टिंग पूरा होगा कि कहाँ का उन्होंने पोस्टिंग लिया है। फिर उनका जो मार्किंग सिस्टम है कि अगर दूर दराज के है तो मार्किंग सिस्टम जो है पूरा होलिस्टिक वहाँ पे आ जाएगा, तो एक क्लियर एक ट्रांसपेरेंसी आ जाएगा। तो फाइनली जो टीचर्स का जो ट्रांसफ़र होता है वो काउंसिल्स से ही होता है, लेकिन एक उनको एक टेम्पलेट मिल जाएगा कि जो एक क्लियर जो है ट्रांसपेरेंट मिल जाएगा। हम उनको भी लॉगिन आईडी पासवर्ड वगैरह दे के सब उस सॉफ्टवेयर में ऑन बोर्ड हो जाएंगे। तो बाकी जो है हमारे हेड मास्टर्स के पोस्ट अभी कुछ हैं जो हमारे अभी ट्रांसफर्स होने बाकी हैं, वो हमने मिनिस्ट्री को कमिट किया है कि विदिन 1 और 2 मंथ्स हम ये सारे पोस्ट जो हैं वो फिल करेंगे। रही बात जो हमारे टीचर्स रिक्रूटमेंट का, जो अभी लेह और करगिल दोनों में हमने डीसीज़ को जो है वो कर दिया है। हमारे काफ़ी स्कूल एजुकेशन से लगभग 300, 350 के अराउंड जो है दोनों डिस्ट्रिक्ट को मिला के हमारे रिक्रूटमेंट जो है पोस्ट जो है वो निकल के आ रहे हैं। अब कुछ क्वेरीज डीसीज़ की तरफ से आई हैं, वो हम उसको फुलफिल करके ये पोस्ट भी रेफ़र हो जाएंगे। उसके अलावा जो हमारा जो गज़टेड पोस्ट का रिक्रूटमेंट रूल्स है वो भी हम फ्रेम करेंगे। होपफुली जैसे वो फ्रेम हो जाएगा वो भी नोटिफाई होके पब्लिक डोमेन में आ जाएगा, फिर उनके कमेंट्स के बाद ये फाइनली नोटिफाई हो जाएगा। उसके बाद हम लेक्चरर्स वाला पोस्ट भी जो हमारे जो अभी हमने कॉन्ट्रैक्चुअल पे अभी हमने लिए हैं, तो वो वाला पोस्ट भी आफ्टर कमी, क्योंकि वो इसलिए नहीं कर पा रहे थे हम क्योंकि हमारा गज़टेड पोस्ट जो है रिक्रूटमेंट रूल्स फ्रेम नहीं था, क्योंकि वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, हमें हर चीज़ के बारे में सोचना होता है, अच्छे से उसको करना होता है कि वो later on litigation में ना जाए, वो हम कर रहे हैं। तो नेक्स्ट ईयर अगर वो नोटिफाई हो जाता है तो हम लेक्चरर्स का भी जो हमारे गज़टेड पोस्ट हैं उसका भी हम रिक्रूटमेंट शुरू कर देंगे।
सर, जिस तरह आपने कहा कि हमारे जो ससपोल की एक लड़की ने पूरे लद्दाख का नाम रोशन किया था नेशनल लेवल पर, तो आने वाले दिनों में स्पोर्ट्स में भी जो होते हैं उसमें भी आपकी तरफ से क्या इकदाम?
बिल्कुल, स्पोर्ट्स हमारा एक देखिए यूटी लद्दाख में स्पोर्ट्स जो है एक बहुत ही एक एडवांटेजेस पोजीशन पे हैं हम, क्योंकि हमारा जो जेनेटिक मेकअप है, हम स्पोर्ट्स के लिए हाई अल्टीट्यूड स्पोर्ट्स खासकर बहुत सारे इवन इंटरनेशनल आपने देखा होगा भी हमारा मैराथन हुआ था, इंटरनेशनल लेवल के एथलीट्स हमारे आके ट्रेन करते हैं ताकि उनका जो हाई अल्टीट्यूड लेवल का स्ट्रेस है ये आप एनवायरनमेंट कहीं क्रिएट नहीं कर सकते। जो स्पोर्ट जो यहाँ पे है वो हमें नेचुरली हमें हमारे यहाँ अवेलेबल है और हमारे बच्चे इसी माहौल में पैदा होके इसी माहौल में हम पले बढ़े हैं, तो हमारा जो जेनेटिक मेकअप और जो हमारा बॉडी का जो रिक्वायरमेंट्स है वो भी इसको बहुत सूट करता है। तो आपको मालूम होगा कि जो, जो यूथ एंड स्पोर्ट्स की तरफ से हमारे सारे स्कूलों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बहुत मैसिव लेवल पे हुआ है। अब कई जगह पे, क्योंकि हमारे स्कूल्स खासकर करगिल में कई स्कूल जो हैं वो पहाड़ों पे, कई जगह पे ग्राउंड्स अवेलेबल नहीं होते, तो जिस जगह पे हमें जो अवेलेबल स्पेस मिला, कई जगह पे अगर जगह छोटा है तो बास्केटबॉल ग्राउंड, अगर बड़ा ग्राउंड है तो फुटबॉल ग्राउंड, इस तरह से हम बना रहे हैं। हर जगह पे हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं। अगर आप लेह में देखें और करगिल करगिल का मुझे शायद आर्चरी में मैंने नहीं देखा, लेकिन लेह में बॉयज़ हाई सेकेंडरी स्कूल में मैंने ख़ुद देखा कि हाई लेवल पे वहाँ पे आर्चरी का प्रैक्टिस होता है। टीचर्स भी बड़े सीरियस हैं, स्टूडेंट्स भी बहुत सीरियसली उस बात को ले रहे हैं। इक्विपमेंट उनको प्रोवाइड कर दिया गया है। मैं खुद हैरान हुआ, बच्चे सुबह सुबह असेंबली से पहले आठ नौ बजे आके प्रैक्टिस करते हैं वो, ताकि उनको एक्स्ट्रा वो प्रैक्टिस टाइम मिले। टीचर्स भी डेडिकेटेडली आते हैं। उसके बाद छुट्टियाँ होने के बाद भी वो उसमें करते हैं। इसी तरह आर्चरी है, इसी तरह लॉन्ग हमारा जो जो हमारा ट्रैक एंड फील्ड हमारा इवेंट्स है, क्योंकि अब दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत अच्छा एक हमारा एस्ट्रोटर्फ जो है स्टेडियम बन गया है। तो दोनों लेह में भी अभी आपने देखा होगा कि UT Ladakh versus Jammu and Kashmir का फुटबॉल मैच भी हुआ था। इसी तरह ट्रैक एंड फील्ड में भी आगे देखिए, हमारे बच्चों को एक्चुअली क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर देना बहुत ज़रूरी होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर जब उनको मिलेगा तो बच्चे खुद ही, उनको बोलने की ज़रूरत नहीं होती है कि आप ग्राउंड पे जाके प्रैक्टिस करें, वो खुद ही अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से पार्टिसिपेट करना शुरू कर देते हैं। तो आ, सारे स्कूल्स में हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हैं। अब कई कई जगह पे कंस्ट्रेंट्स हैं, जगह का कंस्ट्रेंट है, कई जगह पे कुछ स्पोर्ट्स सूटेबल नहीं है और कई जगह पे बहुत विंडी कंडीशंस होते हैं। हमारे यहाँ बैडमिंटन अगर आप करना चाहें तो वो हम प्रॉबेबली नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके लिए इंडोर स्टेडियम बनाना पड़ेगा, तो बेटर ये है। तो इस तरह से मतलब हम हर जगह पे, जैसे अब सीसी साहब ने और डीसी साहब ने कहा कि सिर्फ एकेडमिक ही नहीं, नॉन एकेडमिक्स में हमारा जाना बहुत ये है। हमारे जो नेचुरल जो एडवांटेजेस हैं हमारे लद्दाख के यूथ का, उसको लिवरेज करना बहुत ज़रूरी है।
सर, एक लास्ट क्वेश्चन सर, अभी रिसेंटली न्यूज़ आया है, टेंथ और ट्वेल्थ जो बोर्ड एग्ज़ाम होते हैं एक्सटेंड किया है, क्या इससे बच्चों पे कुछ असर नहीं पड़ेगा क्योंकि उनके आधे साल जो है ज़ाया हो रहा है इसमें?
Tenth and twelfth board exam का जेके बोर्ड के सर हमने ये डिसीजन लिया है कि अब हमारा हमारा सीबीएसई में ट्रांजिट हो गया है, तो नेक्स्ट ईयर 2024 में हमारे पहले जो बच्चे हैं टेंथ और ट्वेल्थ के वो बोर्ड एग्ज़ाम फेस करेंगे। अभी जो रिसेंटली जो आप कह रहे हैं, मुझे उसमें देखना पड़ेगा कि एक्चुअल में वो है क्या, नोटिफिकेशन क्या कहता है, अगर वो वो आया है तो, because I have not seen that, मैं उस पर कमेंट नहीं कर पाऊँगा। अदरवाइज़ जहाँ तक हमने ये डिसीजन लिया है, कोई इस तरह से मतलब बच्चों का जो तीन चार तीन चार महीने का जो वेस्ट होता है वो उसका कोई वो नहीं है। हाँ, सिर्फ ये है कि जो टेंथ क्लास में जो बच्चे जाएंगे उसमें दो दो जो है क्लासेस बनेंगे, ओल्ड टेंथ और न्यू टेंथ करके, तो यही सिर्फ डिफरेंस आएगा। अदरवाइज़ अब हमारा जो है पूरा जो करिकुलम जो है नेशनल लेवल पे सिंक होगा, ताकि हमारे बच्चे जैसे सीबीएसई का एग्ज़ाम दे, उसके बाद वो उसके बाद नेशनल लेवल पे कॉलेजेस के जो एडमिशन है वो शुरू हो जाते हैं। तो जैसे ही वहाँ पे हमारे बच्चे यहाँ से वो एग्ज़ाम देंगे तो वहाँ पे एडमिशन शुरू हो जाएगा, तो ये नेशनल लेवल पे हमारा सिंक हो जाएगा।